नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज इस वीडियो में जो है हम लोग बात करेंगे कि जो ऐसे हमारे पास जो है बहुत सारे पार्टीशंस बन के आ जाते हैं और बहुत से पार्टी पार्टीशंस जो होते हैं वो अनलोकेटेड होते हैं और हम उनको जो है वो मर्ज भी नहीं कर पाते। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे extend volume का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो और जो बीच में ये एक प्राइमरी पार्टीशन जो पार्टीशंस बन जाते हैं फालतू के रिकवरी पार्टीशंस, तो हम कैसे इनको जो है डिलीट कर सकते हैं और कैसे इनको मर्ज कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको यही चीज़ बताऊंगा। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और एक भी स्टेप मिस मत करिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कर लीजिए और अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल होता है तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों इसके लिए हमें क्या करना है, मैं आपको आप जैसे देख सकते हैं कि मेरे पास जो है पार्टीशंस बने हुए हैं और ये एक अनलोकेटेड जो है वो आ रहा है पार्टीशन। तो हम कैसे इसको C Drive में या डी ड्राइव में जो जहाँ पे भी हम चाहें कैसे इसको मर्ज कर सकते हैं, तो मैं बताऊंगा आपको ये। तो आपको क्या करना है, आपको अपने विंडोज़ में जाना है, जैसे स्टार्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको cmd लिखना है। cmd लिख के आपको इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है, आपको ध्यान रखना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। उसके बाद यस पे क्लिक करना है। जैसे ही आपका ये ओपन होता है, इसके बाद ये आपको यहाँ टाइप करना है डिस्क पार्ट। डिस्क पार्ट करके आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है लिस्ट डिस्क। लिस्ट डिस्क के बाद आपके पास जो भी आपकी डिस्क लगी हुई होगी, जैसे मेरे पास फिलहाल एक ही डिस्क लगी हुई है मेरे इसमें जो मेरी हार्ड ड्राइव है, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसको सेलेक्ट करने के लिए हमें करना है यहाँ पे सेलेक्ट डिस्क जीरो जीरो करके फिर आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद अब आपकी जो डिस्क सेलेक्ट हो गई है, इसके बाद आपको क्या करना है, इसके पार्टीशंस देखने हैं। तो पार्टीशंस के लिए लिस्ट पार्टीशंस, लिस्ट पार्टीशन पे हम एंटर करेंगे तो हमारे पास जो है वो पार्टीशंस आ जाएंगे हमारे सारे जो भी मेरे पार्टीशंस है। तो अब मुझे जो रिकवरी वाला था वो डिलीट करना है। मेरे पास जैसे रिकवरी के चार आ रहे हैं तो मुझे डिलीट करना था जो आप देख पा रहे हैं सात सौ तीन एम बी का है, seven hundred three M B का है, तो वो वाला हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो वो है हमारा फोर्थ नंबर वाला, तो फोर्थ नंबर वाले को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो करते हैं सेलेक्ट पार्टीशन फोर, फोर पे क्लिक करते हैं, एंटर करते हैं। अब हमारा जो फोर्थ पार्टीशन है वो सेलेक्ट हो चुका है। अब आता है मेन पॉइंट, यहाँ पे हमें करना है इसको डिलीट। आप इसको डिलीट करेंगे तो कोई भी आपके जो है डिस्क पे कोई वैसे असर नहीं पड़ेगा कि आपका डेटा वेटा चला जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ, मेरे खुद के लैपटॉप में मैं आपको करके दिखा रहा हूँ और मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। आप रीस्टार्ट करेंगे तो भी नहीं होगा ऐसा कुछ। डिलीट पार्टीशंस ओवरराइट, ये करने के बाद आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद जो है वो आपका पार्टीशन, डिस्क पार्टीशन है जो डिलीट हो चुका है। अब हमें पहले इसको एग्जिट करना है। अब जैसे हम डिस्क पार्टीशन से निकले तो यहाँ से हम एक बार रिफ्रेश करते हैं इसको, वापस जाते हैं हम मैनेजमेंट, डिस्क मैनेजमेंट में जाते हैं। अब आप देख सकते हैं कि जो है यहाँ पे डायरेक्टली 1.29 GB का जो है वो अनलोकेटेड फाइल आ रही है, जो रिकवरी फाइल थी वो यहाँ से डिलीट हो चुकी है। तो अब क्या करना है हमें, अब C Drive पे हमें क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है। इसके बाद आप देख सकते हैं extend volume का ऑप्शन आ रहा है, तो हम इस पर क्लिक करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, फिर उसके बाद नेक्स्ट करना है, और फिनिश। आप देख सकते हैं जो मेरी लोकल डिस्क ड्राइव जो थी वो अब कम्प्लीटली एक रिकवरी पाए जो मेरा पार्टीशन है वो डिलीट हो चुका है और दूसरा जो मेरा इसके अंदर मर्ज हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। ऐसे करके आप जो है वो सारी मर्ज कर सकते हैं जैसे भी चाहे, जितनी भी पार्टीशन हो आप डिलीट भी कर सकते हैं। आपको इसके जो है कोई भी आपका विंडो वगैरह नहीं उड़ेगा और ना ही कोई डेटा उड़ेगा इससे। तो बस यही था आज के इस वीडियो में। तो आपको वीडियो अगर अच्छा लगा हो और यूज़फुल हो तो लाइक करिएगा और चैनल पे पहली बार हो तो SUBSCRIBE ज़रूर कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन कॉल पे सेट कर लीजिए ताकि ऐसी जो वीडियोस हैं वो आपको सबसे पहले देखने को मिल सके। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।